मायवती प्रेस कॉन्फरेंस कर रही है अपनी राय रख रही है तो एक बार फिर से चार बजे का वक्त रखा है जब मायवती मीडिया से मुखातिम होंगी तो इस सीधी तस्वीर है फिलहार आपको हम दिखा रही है उस जगे की इस तर की जहां प्रेस वारता करने वाली है माय पर जो नोट बंदी हुई है उसको लेकर सरकार परिशाना साधाता और मायवती ने कहा था कि आपातकाल देश में लग गया है आर्थिक आपातकाल लग गया है और जनता की जो परिशानी है उस पर प्रदान मंतरी का ध्यान नहीं है तो फिलाल आज किस मसले पर अपनी राय र मोधी जिस तरह से राजी की पूरवर्ती सरकारों को घेरा यहां पर और राजी सरकारों पर राजी के विकास के पिश्ड़ेपन का आरोप लगाया है तो मायवती क्या कुछ हमला करती है किस तरह से केंद्र को घेरती है बीजेपी को घेरती है तो यह मसले फिलाल देखने कि आज की प्रेस कॉन्फरेंस में कौन कौन से मुद्दे मायवती उछाती है तो चले मायवती जब आएंगी तब हम आपको उनकी प्रेस कॉन्फरेंस में ले चलेंगी बस आने ही वाली लेकिन तब तक पाहड पॉलिटिक्स में कुछ खबरें आपको बताते चलें तो आज उत्राखन में क्याबिनेट की एक बैठक होने वाली है, बहुत महत्वपूर बैठक है और चुनाव से पहले जो भी बैठक हो रही है तो बहुत सारे महत्वपूर फैसले उसमें लिये चा रही है तो हलाकि क्याबिनेट की बैठक अजबा के चार बजे की बात का दिया गया है तो उस पर भी नजबर हमारी बनी हुई है अनुपूरक बजट को लेकर फैसला होगा क्यूंकि गैठसनेर सत्र के दौरान सरकार अनुपूरक बजट पेश करेगी और क्याबिनेट में आवास विभा के प्रस्ताव रखी जाएंगे राजी में 21 नए विकास प्राधी करोन के गठन को मंजूरी मिल सकती है दो रेगिलेटिट एरिया कार्यालेव को बंद कर सकती है सरकार चोपता और नवीम चकराता को भी सरकार बंद कर सकती है MBDA और SADA में विलाय का प्रस्ताव केबिनेट में रखा जाएगा उत्तराखंड मोटर वाहन वियमा वली में संशोधन को मंजूर कर सकती है केबिनेट रोड सेफ्टी यानि के सड़क सुरक्षा के नई मानकों के संबंद में संशोधन प्रस्तावित कर सकती है और खिलारियों को लेकर भी एहन फैसला हो सकता है तो सभी विभागों में नौक्री किस तरह से खिलारियों गुजी जाए तो उस प्रस्ताव पर भी आज केबिनेट अपनी मोहर लगा सकती है मेडिया बंदुओं आज की ये प्रेस कॉन्फरेंस खास तोर से आज गाजीपूर में बीजेपी की हुई रैली में जो बुरी तरह से फलॉप हुई है और इस रैली के बारे में वैसे आप लोगों को ये मालूम है कि बीजेपी के लोगों ने इस रैली को कामियाब बनाने के लिए पूरी ताकत लगाई है और मुझे गाजीपूर के लोगों ने ये बताया है कि इस रैली में जो लोग उदर पहुँचे हैं तो जादा तर बेहार के लोग हैं गाजीपूर बिल्कुल बेहार से लगावा है बेहार के लोग हैं और पूरे पुरुआचल से लोगों को उदर इकठा किया गया और लोग तो ये भी बता रहे हैं कि इन्होंने जो धाई बसों में काला धनी कठा किया है फरजीब अपनी पार्टी की मेंबरशिप के जरिये तो उस पैसे से धाई सो धाई सो रुपे लोगों को दे कर पर्तेक मेंबर को दे कर तो ये लोग बसों में लाए हैं और रेल गाडियां इन्होंने फ्री कर दी थी जिन लोगों को लाए वो किराई से नहीं आए हैं एक तरफ स्री नरेंदर मोदी ये कहते हैं कि मैं भरिस्ता चाम के करप्शन के खिलाफ हूँ तो वहीं दूसरी तरफ तो इन्हों ने जो सरकारी रेल है उसका राजनिती करन कर दिया और बिना भाड़े के बिना किराय के तो रेली में लोगों को लाया गया क्या सरी नरेंदर मोदी ये जवाब देंगे अपने गरेबान में जाग कर देंगे वो कितने दूद के धूले हैं दूसरों को सला देने से पहले खुद तो ये बताएं कि वो भरस्ताचार के उपर अंकुस लगाने के मामले में तो अपने लिए वो कितने साबसुत्रे हैं वो कितने उसके उपर अमल करते हैं पहले ये तो बताएं और आज की जो गाजीपुर की रैली हुई बुरी तरीके से फेल हुई है और एक लाख लोग भी पूरी ताकत लगाकर एक लाख लोग भी इकठे नहीं हो पाएं मुश्किल से 20-25 जार लोग इकठे हो पाएं जबकि पूरे बिहार की ताकत रेल फ्री कर दी बसे फिरी कर दी, दिहाडी में लोग लाए गए और पूरी ताकत लगा कर ये रैली की और रैली बुरी तरीके से फ्लॉक हुई है, फेल हुई है ये किसी से छिपा नहीं है हलाग के चाए मीडिया, चाए बीजेटी के लोग मीडिया को मैनेस करके तो वो जो भीर दिखा रहे थे मैंने ये देखा जादे तर वो भीर सोन भदर की दिखा रहे थे कुछ सोन भदर की दिखा रहे थे कुछ अलग-अलग इदर उदर की भीर दिखा कर तो तब जाकर वो मीडिया में अपना चैरा दिखा पा रहे थे कि रैली में बहुत लोगा है लेकिन ये रैली बुरी तरीके से फ्लॉप हुई है और आज जो गाजीपूर में बीज़ेपी की रैली हुई है तो इस रैली में परधान मंत्री स्री नरेंदर मोदी का जो भाशन हुआ है उस पर अपनी पार्टी की पर्तिकिरिया जाए करते हुए मैं ये कहना चाहती हूँ कि परधान मंतरी सिरी नरेंदर मोदी ने अपनी पार्टी की गाजी पूर की हुई रहली में अपने पूरे भाषन के दुरान जितने समय में उन्होंने भाषन दिया है अपने पूरे भाषन के दुरान आज जो कुछ भी का है वे पूल डूप से थोता चनावे बाजे घना थोता चनावे बाजे घना की ही तरह था और सबसे पहले उन्होंने अपने भाषन में खास कर भरिष्टाचार के मुद्दे पर बोलते हुए जो ये काह हैं कि बईमानों से आजादी के बाद से अब तक की काली कमाई के हिसाब लिये जाएंगी अच्छी बात है इस पर हमारी पार्टी का भी ये कहना है कि देश की आम जनता हर परकार के बरस्ताचार, काला धन, जमा खोरी रहर रास्ते संपती के लूट आदी के अभिशाब से इस्ताई मुक्ती चाहती है और इस समझ में हमारी पार्टी हर कड़े फैंसले वे सजा का तै दिल से स्वागत भी करती है जिसके करम में ही उसने यानि कि देश की आम जनता ने कांग्रेस पार्टी को केंद्र वे जादत्ता राजों की सता से बाहर कर दिया है ये किसी से छिपा नहीं है प्रिंसु परधान मंत्री स्री नरेंदर मोदी की सरकार काला धल वे भरस्ता चार पर अंकुस लगाने की आड़ में देश की करोड़ों आम जनता को ही खुले आत्मान के नीचे लाकर खड़ा करवा देगी इस भ्यावे स्थिति की कल्पना लोगों ने कभी भी नहीं की थे और वहीं दूसरी तरफ केंदर की भाजब्पा सरकार ने महा ब्रस्ताकारी ललित मोदी वे विजे माला को देश से भगा दिया भार भेज दिया विदेश भेज दिया और साथी देश में 66,000 करोड रुपे के काले धन को भी सफेद करवा दिया और उन में से किसी का भी काला चेहरा आम जन्ता के सामने नहीं आने दिया अभी तक नहीं आया है किंतु पांसो वे एक हजार रुपे के नोटों पर पाबंदी लगा कर देश के गरीबों, मजदूरों, किसानों, करमचारियों, महलाओं, बच्चों, छात्रों, युगों, वुजुर्गों, मरीजों, लाचार लोगों को भारी मुसीवत में डाल कर उन्हें घंटों-घंटों, खुले आस्मान में करवा करके, सामुनिक तोर पर जन पीड़ा देने का ये गलग काम अवश्य ही इनोंने किया है इस परकार देश की आम जनता को सामुनिक तोर पर ऐसी कड़ी सजा क्यों इसका जबाब स्री नरेंदर मोदी को जरूर देना होगा इसके इलाबा है, देश की लगभग स्मस्त आर्थिक गतिविदी ज़े करोडों छोटे वे मध्यां द्रफसाओं को ठप करके या भारत बंद का जो आयोजन भाजपा सरकार दुआरा किया गया है, जैसे हालाता पैदा हो गया है, जैसे भारत बंद हो गया हो अर्थाथ या भारत बंद का जो आयोजन भाजपा सरकार दुआरा किया गया है, उससे अच्छे दिन की उमीद लगाए बैठे करोडों लोगों को अब या काफी ज़्यादा बुरे दिनों का सामना करना पड़ा है और अब वे इस नार के इस्तिती से यता सिग्र मुक्ती चाहते हैं इतना ही नहीं बलकि केंडर सरकार दुआरा लोगों से अगले एक महीने तक धहरिये रखने के लिए जो कहा जा रहा है वे सरकारी घोसना वास्त में लोगों के जखनों पर नमक छिड़कने जैसा ही है ऐसा परतीत हो रहा है और अब यहां यह सवाल उटना सुभाभी किया है कि केंडर की भाज़पा सरकार को इतना अपरपक तरीके से अज कच्चे तरीके से जल्द साधारन को इतना अत्याधिक प्रभाभी करने वाले फैसले लेने में इतनी जल्दबादी वे आपा धापी करने की क्या जरूरत थी जब हम जल्दबादी बोलते हैं तो कल परधान मंतिजी बोल रहे थे कि हमने ये कोई फैसला जल्दबादी में नहीं लिया है उनका ये कहना था कि ये फैसला हमने सीक्रेट रखा और दस महिने से इनकी इसकी त्यारी चल रही थी मैं पूछना चाहती उपरधान मंतिजी से दस महिने का समय बहुत होता है दस महिने में यदि इनकी सही माइने में त्यारी होती है तो आज जो बुरा हाल है पूरे देश के अंदर लोगों को एक हजार के नोट तक लोगों को एक हजार रुपे तक भी नहीं मिल रहे है लोगों को दो हजार रुपे तक भी नहीं मिल रहे है कितना बुरा हाल है ATM मशीने खराब पड़ी हुए है बैंकों से पैसा नहीं मिल रहा है और ज्यादातर मीडिया के लोग दिखा रहे हैं कि ATM और ये जो बैंकों में पैसा आया ही नहीं है दस महिने की त्यारी चल रही है तो दस महिने में तो ये जो नए नोट ला रहे ते वो कहा हैं वो तो जन्ता के सामने आने चाहिए और ये बहाना बना रहे हैं कि बैंक जो है वो कभी छुट्शी का बहाना कभी बोटें कि अभी पैसा आ रहा है थोड़ा इंतिजार करो तो बहुत बुरा है है पूरे देश के अंदर यहां यह भी तो यह आफा दापी जो मची हुई हैं यह जो दस महीने की बात कर रहे हैं मैं समझती हूँ यह बिलकुल गल्ट है और दस महीने का समय बहुत होता है जड़ी 10 महीने में इन्होंने πूरी त्यारी की होती, इन्होंने 500 रुपे, 1000 रुपे के नोट पर जो पावंदी लगाई है, हमारी पार्टी कोई इसके खिलास नहीं है, हम इसका वेलकम करते हैं, लेकिन ये फैसला लेने से पहले इनको पूरी त्यारी करनी चाहिए थी, ये 10 महिने की त्यारी बता रहे हैं, 10 महि में की पूरी त्यारी होती है, तो आज तरीक से लेकर, 9 तरीक से लेकर अब तक, जो पूरे देश की जनता में आहकार मचावा हैं, लोग अपने सभी कामकार भूल गए, बुरा हाल है पूरे देश के अंदर, प्रही प्रही मचीए, अपरा तफरी का महल पैदा है, ऐसा पर्धान मंतरी सिरी नरेंद्र मोदी की सरकार ने इसी परकार की जिद्दी भरी, वे आप परिपक को पूर्न, किसान विरोदी फैशला ने आप भूमी अधी गरहन कानून बनाने के समझ में भी पहले लिया था, जैसे यहा भी आप कच्चा फैसला लिया है, आप परिपक क पूर्ण किसान विरोधी फैसला नया भूमियादी ग्रहन कानून बनाने के समझ में भी पहने लिया था और उसके लिए एक ही अध्यादेश को अने को बार जारी करने की हट धर्मी भी की थी हलाके बाद में भारी जन विरोध के मध्य नजर फिर इनको अपने उस फैसले को वापिस भी लेना पड़ा था ये भी आप लोगों से छिपा नहीं है इसके साथ ही इनों ने देश में 500 रह एक हजार रुपे की नोट बंदी पर बोलते हो वे ये भी कहा आज ये भी कहा गादीपूर में कि मेरे इस फैसले से देश में अमीर नीन की गोलियां खाकर और गरीव चैन की नीन से सो रहा है आज उन्होंने गाजीपूर में ये कहा कि मेरे इस फैंसले से देश में अमीर नीम की गोलियां खाकर और गरीब चैन की नीम से सो रहा है जो इनका ये बियान पूर्णता हवा हवाई रखोकला है इसके सिवाई कुछ भी नहीं है जबकि इस मामले में वास्तम में सचा ये है कि इनके इस फैंसले से देश में गरीब नीम की गोलियां खाकर और अमीर जो लोग है चैन की नीम से सो रहा है गरीब लोग या तो मारे मारे घूम रहे हैं लाइन लगा कर घूम रहे हैं या बिचारे जब उनको पैसा नहीं मिल रहा है तो सही माइने में नीम की गोली खा करतो हूं गरीब लोग बिचारे अपने घर में पड़े हैं भूके पैसे बहुत बुरा हाल है उनका और अमीर लोग चैन की नीम से सो रहे हैं ये उनको बोलना चाहिए था जो इस समय के वर्तमान खालाथ हैं जिनकी मदद के लिए यानि के जिन अमीर लोगों के मदद के लिए जो चैन की मीन से सो रहे हैं जिनकी मदद के लिए नोने 500 वे 1000 रुपे के नोटों पर परती वंद लगाने से पहले यंदर अंदर व्यवस्ता भी कर दी थी ऐसी ये आम चर्चा लोगों में इसके साथ याज उन्होंने अपने पूरे भाशन में गाजीपूर में आज उन्होंने अपने पूरे भाषन में उत्तर परदेश के विकास वे उक्ठान के बारे में ज्यादा कुछना बोलते हुए अधिकांस घूल सिरकर बार बार भरस्ताचार पर ये बोलते हुए ये कहा है कि उत्तर परदेश की जनता ने मुझे भरस्ताचार को खतम करने के लिए ही देश का परधान मंत्री बनाया है जिसे मैं पूरा करने में लगा हूँ इनों ने आद ये कहा लेकिन उन्हें मैं ये भी याद दिलाना चाहती हूँ कि उत्तर प्रवेश की जनता ने अकेले भरस्ताचार को खतम करने के लिए ही नहीं बलकि इसके साथ-साथ यहां की जनता के विकास वे उत्राम के लिए भी इनको देश का परधान मंतरी बनाया है जिसका इनों ने अपने लगभग धाई बरसों के शाचनकाल में अब तक एक चोथाई हिस्ता कारिय भी पूरा नहीं किया है आप लोगों को मालूम है कि लोगसबा आम चुनाव के दुरान इनोंने देश की जो गरीम आम जनता है उनको किसम किसम के चुनावी वाइदे किये थे बहुत लोगसबा आम चुनाव में हर इस्तर पर इनोंने विविन छेत्रों में लगे लोगों के हितों में किसम किसम के चुनावी वाइदे किये थे और इसी करम में उन्होंने सबसे बड़ा वाइदा उत्तर परदेश सहीद पूरे देश की जनता को ये किया था कि जब केंदर में BJP के सरकार बन जाती है तो सरकार बनने के बाद सो दिनों के अंदर ही तो अपने देश का काला धन जो विदेशों में जमा है उसे वापिस लाकर तो देश के हर गरीब परिवार के हर सदसे को 15-20 लाक रुपे के रूप में मदद दी जाएगी ये उन्होंने कहा था बाइदे तो बहुत किये थे लेकिन पूरे देश की जो गरीब आम जनता है तो उन्होंने सोचा कि भई ये तो बोटी तो देना है फिरी में 15-20 लाक रुपे मिल जाएगे तो हम तो बहुत माला माल हो जाएगे एक परिवार में माली जे पांच लोग गरीब हैं और पांच लोगों को 15 से 20 लाख रूपे मिलेंगे गहुत माला माल हो जाएंगे तो लोगों ने इनको बोड़ दे दिया इनके भैकावे में आगे गुम्रह हो गे और इनको केंदर के सत्ता पर आसीन कर दिया और भी किसं किसं के वाइदे किये थे इन्होंने कहा था बिजली 24 घंटे मिलेगे कोई भी बेरोजगार नहीं रहेगा हर छेतर के लोग खुशाल हो जाएंगे बहुत वाइदे किये थे मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहती हूँ आप लोगों को उसके बारे में जानका में उसका एक चोथा हिस्सा भी अभी तक पूरा नहीं किया है इसके साथ ही यहां मैं परधान मंत्री स्री नरिंदर मोदी से ये भी पूछना चाहती हूँ कि वे ये बताएं कि केंदर में इनकी सरकार ने अपने लगभग धाई बरसों के शासनकाल में खास कर उत्तर परद क्या ठोस्वे बुनियादी कारिये की हैं जाई बरसों में आज ये गाजीपूर में अपनी रेली करने के लिए गए आज पूरे पुर्वाचल की जनता को कि गाजीपूर पुर्वाचल में आता है आज पूरे पुर्वाचल छेतर की जनता तो स्री नरेंदर मोदी से यह जानना चाहती है मैं उनकी ओर से पूरे पुर्वाचल छेतर की जनता की ओर से मैं स्रीन नरेंदर मोदी से ये पूछना चाहती हूँ कि इन्होंने अपने धाई बर्सों के शाशनकाल में तो उत्तर परदेश का जो पुर्माचिल छेतर है जो उत्तर परदेश में सबसे ज़्यादा पिषड़ा हुआ है तो उसके विकास वे उत्तरान के लिए अभी तक खेंदर की सरकार की और से क्या-क्या ठोस्वे बुनियादी कारिये की है शादिस का जबाब वे कभी नहीं दे पाएंगे उन्होंने कुछ काम किया हो तो वो दे पाएंगे और अब यहां उत्तर परदेश में विधान सबा के आम चुनाव होने से कुछ समय पहले एक देड़ महीने में अलक्सन अनाउंस हो जाएंगे और अब उत्तर परदेश में विधान सबा के आम चुनाव होने से कुछ समय पहले यहां कुछ गोशनाएं पूरे उत्तर परदेश में जगाब होगा क्या कि पूरे उत्तर प्रदेश में जहां जहां भी परधान मंत्री की रहलियां होंगी तो अब ये लोग करेंगे कि आद धाई साल में इनोंने कुछ नहीं किया आज गाजी पुर में इनोंने पुर्वाचल का ये बड़ी रहली की जो बुरी तरीके से फेल हुई तो इनोंने धाई साल में पुर्वाचल के डवलोमेंट के लिए कोई काम नहीं किया ठोस और बन्यादी लेकिन अब उनके बोटों के लिए आज उनोंने कुछ गोश्णाएं किये हैं कुछ सिलाना साधी किये हैं उनको अपनी और आकरशित करने के लिए और अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जहां जहां भी बीजेपी के अब ये प्रोग्राम हो गए ड़ाई साल में कुछ किया नहीं है और अब ये एक देड महीने में परधान मंत्री सिरी नरेंदर मोधी बिहार परदेश के पैटन पर चलकर जो उन्होंने बिहार में किया असम्बली के चुनाब होने से पहले उसी पैटन पर चलकर अब ये उत्तर परदेश में भी तो यहां उत्तर परदेश की जनता को क्यों से हिसाम माग रही है धाई साल का उत्तर परदेश की जनता कि धाई साल में आपने जो लोग सबा के आम चुनाब में चुनाबी वाइदे के थे उसका हिसाब दो अब इन्होंने कुछ काम किया नहीं तो अब बिहार परदेश की तरह ही तो अब उत्तर परदेश में जब चुनाब के लिए बहुत कम समय रह गया है तो चुनाब होने से पहले तो अब ये बीजेपी के जितने भी राष्टे नेता हैं ये केंद्रिय मंत्री हैं परधान मंत्री सिरी नरेंदर मोदी अब होगा क्या कि जगा जगा इनके पास कुछ बचा तो हैं नी विचारों के पास अब ये करेंगे क्या कि जगा जगा जाएंगे और अब किसन किसन के सिलानास करेंगे बिभिन मुद्दो को लेका या बिभिन मंत्रा ले उससे समंदित सिलानास करेंगे, गोशनाएं करेंगे, अब वो एक छोटी सी रेल है, थोड़े से एरिय के लिए रेल को हरी जंडी वो दिखाई है, वो तो रेल वे मंत्री भी दिखा सकता है, उसको पढ़ान मंत्री दिखा रहे हैं, और वो अब सिलानास कर रहे हैं, अब उनको वो मेडिकल चेतर में या हेल्थ के चेतर में धाई साल तक कुछ याद में आया पुरुमाचल का भी याद आ रहा है फिर बोलते हमने किसानों के लिए बहुत कुछ किया अभी कुछ महीने पहले गोरतपूर में खाटका कार खाना जो बर्सों से बंद पड़ा था तो लगवग दो साल तक ये खुम करन की निंग की तरह सोते रहे जब चुनाब के लिए कुछी समय कुछ महीने बचे तो वहां जाकर कोई खाटका कार खाना भी सुरू नहीं किया है केवल अभी उसका सिला नाज किया है केवल उसका अभी सिला नाज किया है सुरू कब होगा ये तो मैं नहीं कह सकत मुझे नहीं लगता कि ये शुरू होने वाला ये चुनाब के दोरान तो इसलिए अब अपने धाई बर्सों में इन्होंने कुछ नहीं किया तो जनता का ध्यान डाइवल्ट करने के लिए अब ये लोग कर क्या रहे हैं अपनी रैलियों में अब इनके पास कुछ भी नहीं है हम मैं तो ये चाहती हूं हमारी पार्ट ये चाहती है कि परधान मंत्री सिरी नरेंदर मोदी धाई साल के अंदर उन्होंने उत्तर परदेश की जनता के लिए क्या किया है उनके डव्लोमेंट के लिए अनके विकास के लिए क्या-क्या वो उसका हिसाब देना चाही है लेकिन वो हिसाब देने की बजाए अब वो हवा हवाई खोकली घोषनाए by भोशनाएं कर रहे हैं अर्थाज सही माइने में ये जो पुर्वाचल के लोगों के सामने जो उन्होंने उनके डवलमेंट के बारे में उनके उत्थान के बारे में कुछ थोस बाते करने की बजाए वो इधर उधर की बाते करते रहे पुर्वाचल के लोगों क्या चाहते हैं पुर्वाचल के लोग अभी वस्ते से डिमांड रही है, बहुत पिछड़ावा खेत रहा है, कि उनका अपना अलग से स्टेट बनना चाहिए, और ये काम तो सेंटर गवर्मेंट को करना है, और जब उत्र प्रदेश में मेरी सरकार थी, तो हमारी पार्टी के सरकार ने, तो पुर्वाचल अलग से स स्टेट बनना चाहिए पच्छमी यूपी अलग से स्टेट बनना चाहिए अब अलग से स्टेट बनना चाहिए तो इसको लेकर तो विधान सबाद से परस्ताफ पारिस कराके सेंटर गवर्मेंट के पास भीजा हुआ है कांग्रेस सरकार ने भी इसको ठंडे बस्ते में डाल दिया जो पूर्पी केंदर के रिए कांग्रेस और जो वर्तमान सरकार है उन्होंने भी इसको ठंडे बस्ते में डाला हुआ है कहने का तात्र यह है कि पुर्वाचल की जो जनता है वो अपना स्टाई विकास चाहती है और वो यह चाहती है कि उनका स्टेट अलग से बनना चाहिए परधान मंत्री यह कुछ करना चाहते हैं तो उनका स्टेट अलग से बना दे और उनके डवलोमेंट और स्टेट बनाकर तो इस छेतर के विकाश के लिए इस नए स्टेट को बनाकर उनके डवलोमेंट के लिए तो विसे आतिक साहता इस छेतर के लिए उनको देनी होगी लेकिनी सोट ध्यान देने की बजाए तो वो इदर उदर की पूरे भाशन में इदर उदर की बाते करते रहे मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने वो आशवाशन दिया था तो मेरे खाल जमी में उनको बताना चाहिए था अच्छी बात है इस मामले में हमारी पार्टी उनके साथ में हैं लेकिन उससे पहले इनको अपने सरकार के लगभग ढ़ाई वर्सों के शासंकार में अपने लोगसबा चुनावी वाइदों का भी हिसाब जनता को जरूर देना चाहिए जो इन्होंने अभी तक भी नहीं दिया है और अब अपनी इन सब जबर्दस कम्यों वे विफलताओं पर से जनता का ध्यान बातने के लिए या इन पर परदा डालने के लिए सिरी नरेंद्र मोदी वे भाजपा के अन्य नेता गन भी अपनी विरोधी पार्टियों पर आए दिन अनर गन अरोप लगाते रहते हैं जो अती असोगने वे अती निदनी अभी हैं आप विचात भारा इन नितिगत मामले में आरोप लगाएं तो ठीक हैं लेकिन व्यक्तिगत तो पर आरोप लगाएं तो मैं समझती वो ठीक नहीं हैं और इसी करम में बीजेपी के लोग अब आए दिन बीजेपी के लोग नहीं रास्टे नेता भी परधान मंतरी सरी नरेंदर मोदी भी अब बीजेपी के रास्टे नेता के खिलाफ उनको बोलने के लिए कुछ मिलता नहीं है अब बोले तो बोले क्या तो इदर उदर की बाते करते रहते हैं अब वो जो कुछ इन्होंने अभी तक पिछले पांचे महीने में बोला है उसका मैंने जवाब दे लिया हैं चाए तो प्रेस कॉंफरेंस के माहिन से या प्रेस नोट के माहिन से अब ये सोच ते नया मुद्दा कैसे लाया अब ये नया मिद्धा अभी ये 15-20 दिर से फिर लेकर घूम रहे हैं इसी करम में BJP के लोग अब आई जिन BSP की राश्य अदक्ष के बारे में नोटों की ही मालक का गुनगान करते रहते हैं जबकि इस मामले में ये सभी जानते हैं कि BSP के लोग अपनी मेंटा को काली कमाई के नोटों से नहीं बलकि अपनी खूल पसेनी की कमाई का थोड़ा थोड़ा धनी कथा करके तब मोटों की माला पहना कर अपनी मेंटा का स्वागत करते हैं ये किसी से छिपा नहीं है और बार बार ये कह देना अभी जो इन्होंने डिसीजन लिया काले धन पर अंकुस लगाने को लेकर लेकिन मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये जो अरोप लगाते रहते हैं जो खास कर बीजेपी के लोगों को अभी तक भी असानी से हजम नहीं उपा रहा है नोटों की माला ये पहनते रहें पूरे देश के अंदर नरेंदर मोदी को चाह कितने रोग नोटों की माला पना दें क्या इनके ओर राश्के निताओं को पना दे तो उनको अच्छा लगेगा लेकिन एक दलित की बेटी को नोटों की माला से सम्मानित किया जाए ये इनके गले के नीचे से नहीं उतरता है इससे इनकी आज भी दलितों के प्रति हीं हीन में जातिवादी मान सिकता साथ जलती है ये स्परस्ट तोर पर है तो इसलिए मैं आप लोगों को ये कहना चाहती हूँ कि बीजेपी के जो राष्टे नेता है विरोधी पार्टियों के बारे में यदि विरोध करना है तो वो नितिगत मामलों को लेकर करें तो बहतर होगा लेकिन ऐसी छिचोरी बाते करेंगे और एक परधान मंत्री की कुर्शी पर बैट कर ऐसी घटिया बाते करेंगे और खास तोर से एक दलित की बेटी के बारे में तो आप लोग समझ सकते हैं कि इनकी मांसिक्ता अभी भी दलितों के मामले में इनकी सोच बदली नहीं है और अब मैं आंत में यही कहना चाहूंगी कि परधान मंत्री सिरी नरिंद्र मोदी का खास कर भरस्ताचार के मुद्दे पर दिया गया भाषन जो आज गाजिपूर में उन्होंने भाषन दिया है वैसे तो कल भी कई जगा दिया है तो उसके बारे में तो मैंने प्रेस्ट जारी करके अपनी पर्टी गरिया जाहिर कर दिया उसको मैं दोराना नहीं चाहती हूँ और अब मैं आंत में यही कहना चाहूंगी कि परधान मत्री सिरी नरिंद्र मोदी का खास कर भरस्ताचार के मुद्दे पर आज गाजीपुर में दिया गया भाषन पूरे तोर से बोखलाट का भाषन था और ऐसा लग रहा था कि वे अपने भाषन में पानसो वे एक हजार रुपियों की नोट बंदी पर लिये गए अपने इस अदकर्चे वे अपरिपक फैसले की जैसे सफाई दे रहे हैं इसके साथ ही यहां मैं इनको फिर से ही कहना चाहती हूँ कि उत्तर परदेश का जो चुनाव है तो भरस्ताचार के मुद्द के साथ साथ इनके लोग सबा चुनावी वाइदों के हिसाब किताब पर भी होगा यह भी भारते जनता पार्टी के लोगों को नेताओं को और खासकर परधान मंक्री सरी नरेंदर मोदी को जरूर याद रखना चाहिए यही दर और उदर की बाते चाह कितनी भी करते रहें लेकिन उत्तर परदेश की जनता उनसे जरूर यह हिसाब मांगेगे कि आप अपने धाई बरसों का जो आपका शाषन काल रहा है आपके केंदर की सरकार को बने हुए लगभग आदा समय भी चुका है तो धाई बरसों में आपने क्या किया है देश की जनता ये भी उनसे हिसाब मांगेगे और उत्तर परदेश की जनता और जिन राज्यों में अभी चुनाब होने वाला वो तो मांगे गई और आगे जब लोगसबा काम चुनाब होगा तब तो पूरे पांच साल का जवाब मांगेगे दाई साल में उन्होंने क्या किया है ये जवाब देना होगा तो इन्ही कुछ जरूरी बातों पर क्योंकि आज वो उत्तर परदेश में आये थे और गाजीपुर में उन्होंने जो कुछ बोला है उसके उपर मैंने पर्टी करिया देना जरूरी समझा और और भी कुछ और भी कुछ उन्होंने बहुत कुछ बोला है उसके उपर प्रेस नोट के जरिये आपको डिटेल में जानकारी दे दी जाएगी हलाके मुझे आज दिल्ली जाना था 16 तरिक से पार्लेमेंट का सत्र शुरू हो रहा है तो लेकिन जब मुझे मालूम जब मुझे लगा कि इनका प्रोग्राम हलाके सारे इनका जो प्रोग्राम गाजीपुर का है तो मैं सोचा प्रेस नोट से ही काम चल जाएगा मैं दिल्ली जाकर जारी कर दूँगी मुझे लगा प्रेस नोट नहीं मुझे प्रेस में जाना चाहिए तो इसलिए मुझे अपना program भी थोड़ा सा डिले करना पड़ा है मुझे आज दिली भी जाना है तो इसलिए मैंने खुद press में आकर आप लोगों के सामने अपनी बात रखरें पड़ी है बात की detail में press note के जरीए पूरी जानकारी दे दी जाएगी इने लब्जों के साथ में अपनी बात नहीं समात करती हूँ धन्यवाद 16 तरीको पार्लिमेंट का सत्र शुरू हो रहा है तो आपको सम्मालूम पड़ जाएगा नहीं हमारी पार्टी इस मुद्धे पर पूरे विपक्ष के साथ है तो बड़ी बाते मायावती के स्ट्रेस कॉन्फरेंस की बड़ी बाते क्या रही वो हम आपको बताते सीधे सीधे आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की गाजीपूर की रैली निशाने पर रही मायावती के वो फैसला जिस पर प्रधान मंत्री की हरो तारीफ हो रहे मायावती ने सीधा का कि आज गाजीपूर की रैली में जब प्रधान मंत्री बोल रहे थे तो ऐसा लगा कि बॉखलाहट पे भाशुन दे रहे मायवती ने कहा कि उनका ये फैसला यानि पांच सो और हजार उपए के नोट बंद करने का फैसला अद कच्चे और और अपरिपक को फैसले थे और ऐसा लगा जैसे आज गाजीपूर में प्रधान मंत्री इसी बात पर सफाई दे रहे थे सबसे बड़ा हमला इससे पहले आपने देखा कि मुलायम सिंग यादो ने भी इस नोट बंदी के फैसले पर सवाल खड़ा किया था दूसरे राज्यों में भी कई पार्टियों ने सवाल खड़ा किया लेकिन सबसे थीखा हमला मायावती ने किया है इस वक्त नोट बंदी के उपर एक प्रेस कॉंफरेंस में मायावती ने जहां एक और गाजीपूर की रैली की पूस्ट मार्टन की वही दूसरे और नोट बंदी के फैसले को अकच्चा और आप परिपक्व बताया है मायवती ने सीधामला कटेवे का कि गाजीपूर की रैली में जो भीर नजर आ रही थी वो दरासल उत्तर दो देश की भीर थी ही नहीं वो भीर बिहार से बुलाए गई थी और ऐसे लोगों को एकठा किया गया था दिखाने की कोशिस पुई थी कि हम भीर लेकर पहुँचे हैं मायवती ने ये भी आरूप लगाया गाजीपूर में ज्यादतर बिहार के लोगों की भीर थी धाई-धाई सौर उपए दे कर इसरैली में लोग बुलाए गए थे ये भी मायवती ने आरूप लगाया है नोट बंदी पर लोगों को नुखसान हो रहा है अमीर चैन की निंस हो रहा है गरीव कतार में खड़े हैं मायवती ने ये भी का पूरी ताकत छोकने के बाद भी प्रधान मंतरी किस रैली में जो की नोट बंदी के बाद उत्तरवदेश में पहली रैली थी एक लाख भी लोग नहीं जुटा पाई बीजेपी ये भी आरूप मायवती ने लगा पूरी ताकत छोकने के बाद एक लाख लोग भी नहीं जुटे इस रैली में रैली में पी-म का भाशन थोथा चना बाजे घना जैसा था जुनता को लाइन ने प्रधान मंतरी ने खड़ा कर दिया है 66,000 करोव के काले धन को सफीद किया गया विजे माल्या को केंदर ने भगा दिया ये भी आरूप मायवती ने लगाए हैं अच्छे दिन की उमीद में जन्ता बैठी थी लेकिन अच्छे दिन नसीब नहीं हुए